पुलिस ने सॉल्वर गैंक के सदस्यों को फिया गिरफतार अभी उप्तों को भेज़ जे पेली भीत में किसान ने पांसी लगाने का किया प्रयास मंडी में धान न तौलने से नराज था किसान पुलिस ने बचाई किसान किसान बलवरामपूर में ट्रैक्टर से खुचल करकी गई बीजेपी कारकर्ता की हत्यार ट्रैक्टर सोक फराद हुआ रोपी ग्रामिनों ने शवरक कर लगाये जां बलवरामपूर में वारल फीवर से हुई एक ही परिवार की चार लोगों की मौत मौके पहुंचे स्वासु भाग की टीम इलाज करवाने से तप्रा रही ग्रामिन आगरा के थाना लोहा मंधी में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है आपको बता देएं कि पुलिस ने सॉल्वर कैंग के सदस्य को गिरफतार कर लिया है साथी सॉल्वर कैंग का एक सदस्य जूनियर एडेड हाई स्कूल के सेलेक्शन परिक्षा में नाम बदल का परिक्षा दे रहा था आपको बता रहें कि वीनू नाम के व्यक्ति ने भुपनेशर की जगा भुपेश को परिक्षा देने के लिए भेजा था वहीं पुलिस ने बताया कि पूश्टाच में कई नामों की पुष्टी हो सकती है फिलाल अभियुक्त को कानोनी कारवाई कर जेल भेज दिया है तो आकरा के पूरा मामला है जहांपा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने सौलवर गैंक के एक अभियुक्त को गिरपतार कर लिया है साथी आपको बता दें कि परिक्षा में नाम बदल कर ये गया था और ऐसे में अब पुलिस ने इसको किरफतार कर लिया है साथी पुलिस ये भी कह रही है कि पूश्टाच में कई एहम जानकारियां कई बड़े खुलासे भी ये अभियोग कर सकता है पिलिभीत के नवीन मंडे सल पूरन पुर में धान तोलने कोले का 29 धान किरे के इन रुसापित किये गए है उतरप्रदेश सरकार के मंच्छा के अनुरूप धान खरीद लगातार की जा रही है और इसके लिए धान खरीद नीती के अंतगत धान खरीद भी जाली है और धान तोलना भी तोला भी नहीं चा रहा है इसी के चलते पूरन पूर मंडी में किसानों की तरफ से पूर में लाए गए धान की तोल नहीं की गई और अचानक हुई बारिश से किसान आहत हो गए जिसके चलते किसान ने सेंटर प्रभारी से धान तोलने को कहा तो सेंटर प्रभारी ने वारदाना ना होने की बात कही और इसी बात से परिशान हो किसान ने फांसी लगा कर जान देने का प्रयास किया लेकिन मौके पर मौझूद दूसरे किसानों और पुलिस ने किसान को फा कासकार फांसी लगाने के लिए कि ऐसकार को इतना मांचिक पर्षिान कर दिया कि यह परेग्य लाकर फांसी लगाने के लिए त्यार हो french और हम लोग दवारा पहुंच कर उनको रोका गया और उनकी जान बिचाई जा सकी अगर हम लोग जरासी भी देरी कर देते हैं शेहदा आज एक किसान की जान चली जाती है कौन से मंदी इस्तल का मामला है और महीं पे सेंटर यो PCF का सेंटर था उस सेंटर पे वार्दत हुई है और आगे दूसरे सेंटरों का भी हाल बहुत बुरा है अगे महेश यहां के इंचार जह है PCF सेंटर के उनको यह कहा कि लुए जिए जाद तोल लीजिए बरसाथ का मौसम है तो इन्होंने कहा कि हमारे आभार ना मिनिये बार दान वी नहीं और लाइड भी नहीं तो जिसको लेकर मैंने बार बार प्रसासन प्रसासन यालाईयो कोधवाल साफ को बिकरम सियो साफ जो है उनको और इस्दियर्म साफ को अवग्त करया और उसके बाद भी कोई भी प्रसासनी कारी जो थे महन वरत लेके बैड़े हुए थे कुम्तरन की नींद हो रहे थे इतर परसाथ हो रहे थी धान खराग हो रहा था तो मैं इतना उतेजीत हो गया कि मैंने फिर इस धान को तुलवाने से अच्छा यह है कि मैं आत्मत्या कर लूँ तो मैंने फासी के लिए कदम उठाया फिर किल लोगों ने आपको बचाया मुझे जो ऐसा ही है हमारे हलके के वो यहां पे हमें नजर बंद करे हुए हैं अलिगर के कवार्सी थाना श्वेत्र में 12 अक्टूबर को हुई डॉक्टर आस्था अकरवाल की हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है आपको बतादें कि आस्था की हत्या उसके पती अरुण अकरवाल ने तीन लोगों को पैसे दे कर कर आई थी अरुण ने एक लाख रुपे में आस्था की हत्या कराना तय किया था जिसके अवज में वो साथ हजार देच चुका था और ऐसे में पुलिस ने मामले में मृतका के पती सही तीन लोगों को अब गिरफतार कर दिया है जबकि एक अभियोग पराज चल रहा है पुलिस उसकी तलाश कर रही है तौलिगर का पूरा मामला है कवारसी थानाशेत्र का जहां पर बीते दिनों एक महिला की मौत हुई थी जिसके बाद पुलिस ने पूरी हत्या का खुलासा कर दिया है और ऐसे में खुलासा करते हुए बताया गया है कि आस्था के पती ने ही कुछ लोगों से उसकी हत्या काने के लिए उसने दिये थे पूलिस को सूचना मिली थी कि रमेश वियार में एक महिला की बॉड़ी है और पुलिस मौके पर मौके पहुची और मौके से बॉड़ी जो की लटकी वी थी हैंगिंग पोजिशन में थी वहां से पुलिस ने बरामत किया और उसके बाद पोस् हत्या की जाना की पुश्टी हुई इसके बाद श्रीमान पुलिस अधिक्षक मौके द्वारा इसमें चार टीमें निवक्ती गई जिन पर जिन्नों ने इसमें काफी प्रोफेशनल तरीके से और साइंटेफिक एविडेन जुटाते हुए विवेचना की और उसमें यह निक आत्मत्या के जुरूर देने के लिए मारने के बाद रसी पर टांग दिया गया था बलवरामपूर में ट्रैक्टर से कुचल कब बीजेपी कारिकरता की हत्या कर दी गई बताय जा रहा है कि थाना हराइग्या श्वेत्र में बीजेपी कारिकरता के पिशुकला बाइक सिज़ा रहे थे तभी ट्राक्टर ने उनकी बाइक में टककर मारती और उसे गिरा दिया पहले तो उने लगा कि ये सिर्फ हादसा है लेकिन जब ट्राक्टर सवार ने बाइक में तोबारा टककर मारी तो वो जान बचाने के लिए धान की खेतों की और दोडने लगे ये देखकर चालक ट्राक्टर लेका खितों में उन्हें दोडाने लगा और इसके बाद दमंग में उन्हें रौंध कर माग डाला वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी ट्राक्टर लेका भागने लगा लेकिन फसल की वज़ा से उसे गधा नहीं दिखा जिससे ट्राक्टर गठे में गिर गया और आरोपी ट्राक्टर को वहीं छोड़का फरार हो गया वहीं घटना की सूचना मिलते ही मोहलू पुर्वा और दरजनो गाउं के लोग वहां पर खटा हो गए साथी में तक बीज़ेपी कारेकरता के शफ को बाजार में रखकर जाम भी लगा दिया तो बलवरामपूर के पूरा मामला है जहां पा बीज़ेपी कारेकरता को ट्राक्टर से कुचल कर मार डाला हाला की आरोपी अभी भी परार बताय जा रहा है लेकिन इस घटना को क्यों अंजाम दिया गया बीज़ेपी कारेकरता को क्यों रौनदा गया क्यों मारा गया विस और रहिया के ग्राम भड़सईया के निकट एक विरक्ति किस्ट्र प्रकाल शुकला की मृत्यू हो गई किस संदर में उनके परजनों द्वारा अभियोग पंजिक्रित कराये जा रहा है उनकी तहरीद के आधार पर पंजिक्रित कराये जा रहा है और शौ को पोस्टमार्टम के लिए बेजा जा रहा है साक्ष्यम गुर्दोस के आधार पर सीग्रि इस विवेशना का निस्तारण किया जाएगा जो भी इसमें दोशी है उनके विरुत्र सक्ट से सक्ट करवाई की जाएगी चलिए जादा जानकारी के साथ बलरामपुर से हमाई संबादाता प्रमोद कुमार हमाई सार जुर चुके हैं प्रमोद आखिर ये पूरा मामला क्या है क्यों बीजेपी कारकरता कुछ प्राक्टर से कुछ लग गया है जी हम आपको बता दें कि ये इनका चुनावी रंजिस था ये परधान परतनी भी थे और इस बार इनोंने जीत भी लिया था इनको तीन साथ महीने पहले इनसे एक चुनावी रंजिस को लेकर इनके उपर वार किया गया इनको गोली मार दी गई उसके बाद में इन पर 307 मुकदमा लिखा गया आरोपी को बंद किया गया वो छुटते ही इन पर फिर हमला बोल दिया जी प्रमोट अपतक इस पूरे मामले में क्या कुछ कारवाई की गई है क्या भी तक जो फरार प्राक्टर चॉलक था उसका पता चुल पाया है जी इसमें नाम दर जिनोंने अप्लिकेशन दिया है इसमें पाच अभी हुक्त के नाम दिये गए है जो कि यहां अभी पुलिस यह तो फरार चल रहे हैं लेकिन पुलिस उनके पिता जी को पकड़ के लेके गई है चलिए प्रमोट आपका बहुत बहुत शुक्रिया समाम जानकारी के लिए उतुबलरामपुर के पुरा मामला है जहां पर बीजेपी कारकरता को ट्राक्टर से कुचल दिया गया और उसके बार ट्राक्टर छोड़ कर आरोपी वहां से परार हो गया जिसकी पुलिस अभी भी तलाश कर रही है वलरामपुर के ब्लॉक, शिवपुरा, ग्रामसबा, गुकोली गाउं में वारल फीवर से फिर एक ही परिवार के चाल लोगों की मौत हो गई है बताये जा रहा है कि कुछ दिन पहले साथ मासूम बच्चों सहे नौ लोगों की मौत हो चुकी है वहीं जब सौासेभा की टीम मौके पर इलाश करने के लिए गाउं में पहुंची तो गाउंवाले इसे देविय प्रकुप समझ का इलाज कराने से कतराते रहे गाउंवाले से देविय आपदा मान परही हैं जिसके चलते गाउंवाले जारपू के चकर में पढ़ गए हैं तो बलबरामपुर का पूरा मामला है जहां पर एकी परिवार के वारल फीवर से चार लोगों की जान जा चुकी है लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि अंधविश्वास लोगों के मन में अभी भी कितना बसता है ये देखा जा सकता है बलबरामपुर में क्योंकि ज़स्वासिव भाग की टीम वहां पर पहुंची तो इसे लोगों ने देव्य प्रकोप बताया और कहा कि हम इलाज नहीं कराएंगे ये कोई हम बिमार नहीं है कि देव्य प्रकोप कोछ दिन में ठीक हो जाएगा हमें सूचना मिली आसा द्वारा की गाओं में चार बच्चे एक्सपायर है तो हमारी टीम के साथ हम लोग वहां पहुंचे तो वहां जो उस समय सिती थी तो दस्ट और डागिया के ही पेशेंट थे इसमें से जो दो बच्चे खताब हो गए तो परिवार वालों से पता चल है और जो बच्चे सीरियस थे लोग हम लाके हम मतुरा प्यसी पे डिमिट करा दिये हैं सभी ठीक है एक बच्चे की हालत अभी थोड़ा नाजुक है लेकिन कल से बेटा है यह कौन सी बुखार है अब देखने से तो डायरिया बुखारी लग रहा है लेकिन हो सकता है कि वास्ते विभाग आया कोई नहीं आया यह कम मरे हुए है कं आच चीम रोज मरे हुए है अच्छा यहां स्वास्ते विभाग कुछ दवाई दिया है नहीं इसका वोजा क्या है किस लिए अभी तक नहीं दवाई परसों हो जो नहीं को दिया गया है और यहां दवाई लोगों को दिया गया चार थोड़ी जोनहें खत्रा हो गए तब जोनहें आये हैं चली एक बाद पर बलवरामपूर से माय संबादाता प्रमोद कुमार कर रुख करेंगे प्रमोद जिस तरह से वारल पीवर का कहल लगाता बलवरामपूर में बढ़ रहा है लेकिन लोगों के मन में अंधविश्वार्ज भी उसी तरह से है बिल्कुल तो क्या आप लोग वहां पर मान गए हैं क्या वो इलाज कराने के लिए यार हो गए हैं जी वहां चार बच्चे मर चुके थे और पांच लोग बीमार थे जिसको एक की हालत गंभीर थी वह स्वास्त विभाग में लाकर इलाज चल रहा है और एक बच्चे की हालत गंभीर थी और चार ठीक ठाट थी बिल्कुल प्रमोद और अभी तक अगर करता है कि टीम स्वास्त विभाग की टीम मौके पर जाकर दवाई नहीं बित्रन करता है गाँ चलिए शाय संपर्क टूट काया है हमारा प्रमोथ मेरी आवाज आ रही है आपको जी बोलिए बताइए यहां के लोग का आरोप है कि स्वास्त विभाग के टीम द्वारा अभी तक ना दवाई बित्रन किया गया है और ना ही इनका इलाज आतपास के गाउं का में आतपक टीम आई है तो लेकिन प्रमोथ जिस तरह से स्वास्त विभाग की जब टीम जा रही थी वहाँ पर लोग इलाज कराने से कत्रा रहे ते वहीं लोग स्वास्त विभाग पर ही आरोप लगा रहे हैं कि टीम वहां पर नहीं पहुंछ पा रही लेकिन कुछ घरों में गए थे तो दाइबिक मानकर जारफूग के चकर में थे लेकिन आसपास के गाउं के लोग जो हैं वो बता रहे हैं कि हमारे यहां टीम सौास्त बिभा की टीम आती नहीं है ना मुझे दवाई मिलता है इसे हम लोग को खत्रा बना रहता है और वहां की बात की जाए तो सफाई को लेकर जब सफाई चारोता और अब गंदगी काम बाल लगा है जिससे आए दिन लोग बिमार रहते हैं यहां पूरे बलाक की बात यही है जी चलिए ठीक है प्रमोद आपका बहुत बहुत शुक्रिया समान जानकारी के लिए तो बलडरांपूर में वारल फीबर का कहर देखने के लिए मिल रहा है एक ही परिवार के चार लोगों की जान चली गई लेकिन गाउंवाले से देविय प्रकूप समझ का इलाज कराने से कत्वा रहे हैं गाउं वाले से देवी आपता मान रहे हैं जिसके चलते जार फूब के चक्कर में पड़े हुए हैं और स्वासे भाग कि जब टीम डूगों का इलाज करने वहां पर पहुंच रहे हैं तो ग्रामीन इलाज कराने से पीछे हट रहे हैं ग्रेटर नॉइडा में बदमाशों के हौसले लगातार बुलन्द होते नजर आ रहे हैं ग्रेटर नॉइडा के खेड़ा चोहानपुर गाउं में कारसभार बदमाशों ने पूर प्रधान का अपरहंड करने की कुशिश की वहीं पूर प्रधान की शोर मचाने पर ग्रामिनों ने दो बदमाशों को पकड़ का पुलिस को सो दिया पुलिस मामले की जांच परतार में जट गई है तो करेटर नॉइडा का पूरा मामला है जहां पर बदमाशों के होसले किस कदर बुलंद हैं और कितने ज्यादा बुलंद हैं ये पता चलता है दरसे बदमाशों ने पूर प्रधान को अपरहंड करने की कुशिश की हाला कि जब पूर प्रधान ने शोर मचाया तो बदमाश ने बही पर छोड़ कर चले गर रसे में ग्रामिडों ने बदमाशों को पकड़ कर पुलिस को भी सौप दिया है मारी है जब मैं उतर पाया हूँ गाड़ी में से तो जानकार नहीं है बदमाश बता रहे हैं तो पुलिस को जानकार नहीं है पुलिस को भुला के जानकाई दिये, पुलिस क्या कह रहे हैं? पुलिस मुकदमा लिक रही है, पुलिस मुकदमा लिक रही है, कारवाई कर रही है, पहले आप इनसे मिले हो, कभी? किस से नहीं? जब घर पा रहे हैं, जब ही मिल रहे हैं, कल आए, कल मैं नहीं मिले हैं, मैं इ के रहने वाले सेना के लांस नायक सत्यम पाठक का शब जैसे ही गाउं पहुंचा वहां पर मौजूद हजारों लोग रोने लगे लांस नायक के अंतिम व्यात्रा में भारत माता की जै और सत्यम पाठक अमर रहे कि नारे कुछते रहे ऐसे मेडियम अविनाश कुमार एसपी अजे कुमार और अन्य प्रिसाश में कदकारियों और सेना के अधिकारियों की मौजूद्गी में उनका अंतिम स्वनस्कार किया गया यहां पर रवल्दार सब्सक्राइब फाठक जो इन वहां की सर्विस कंडिशन है बहुत दिफकल्ट है उस सर्विस कंडिशन में जो ड्यूटीज दी गई उस ड्यूटीज को निवाते गए वह अपने जीवन का बलदान देश के लीए तो उनका सब्सक्राइब और उनकी जो अंतिमी राइट्स हैं उनके परिवार के मार्जम्स कराने के उसके लिए हैं लरितपुर के सदक उत्वाली शेत्र में दो दिन सिलापता च्छात्रा का शव गोविन सागर बांध में तैरता मिला सूच्रा मिलने पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब से मिले का पोस्पॉटम के लिए भेज़ दिया है साथी शात्रा के पिता ने एक यूवग पर परिशान करने और रिष्टा तुरवाने का आरोप लगाया स्पी ने बताया है कि शात्रा के पिता की तहरीर पर मामला दर्श कर लिया गया है और आगे कारवाई की जा रही है तो लड़ेतपुर का पूरा मामला है जहां पर बान के पास एक छात्रा का शव लापता मिला है आपको बता दें कि लापता थी छात्रा काई दिनों से जिसके बाद अब शव को बरामत कर लिया गया है साथी पिता ने आरोप लगाया है कि एक लड़का परिशान कर रा था और रिष्टा तुरुआने का आरोप भी मृतका के पिता ने एक यूवक पर लगाया है रोतास के डेहरी में महिला थाना में अपने दो बेटियों के साथ एक महिला पहुंची जिसने अपने ससुराल वालो पर आरोप लगाया है कि उसके एक बेटे को ससुराल वालो ने उससे चीन लिया है और महिला का को दोनों बेटियों के साथ खर से निकाल दिया महिला ने अपने ससुराल वालो पती पर आरोप लगाया है कि 6 साल पहले मुफिसल थाना शेत्र के कंचनपुर में उसकी शादी हुई थी महिला ने पती पर श़राब पिकर मार पीट करने का भी गम भी रारोत लगाया है साथे संबन में पिरिता ने महिला थाने में आवेदन देका न्याय की गुहार लगाई है वही महिला के शुकायत के बाद पुलिस ने अब कारवाई शुरू कर दी है सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं प्रोट के साथ कारिख्रम की समिक्षा की गई जिसमें पैरा लीगल वॉलन्टियर से कार्यों में गती लाने के निर्देश दिये गए साथ ही लीगल पैनल को भेतर तरीके से काम करने के लिए भी कहा गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोकों को राश्टे लोक अधारत का लाब मिल सके। शुराब और शुराब बनाने को गंड को बरामत किया है। सवार होका मोहन्या के भरकर गाउं में लकडी का शगुन देने जा रहे थे। तब ही बताने परासिया पेट्रोल पंप के पास गाड़ी को साइड वे खड़ा कर मोबाइल से बात करने लगे। इतने में ही मोहन्या की तरफ से तेज रप्ता से आ रही ब्रेक फेल वैक्सिनेशन बोल्डरों ने जोरदार टकर मार दी जिसमें घर्टा इस्तल पर ही एक व्यक्ते की मौके पर ही मौत हो गई जबकि तीन लोग गंभी रूप से खायल हो गए। जिसके बाद आसपास के लोग घर्टा इस्तल पर इखटा हो गए और खायलो को आनन पालन में सदर अस्पताल में लेकर पहुंचे जहां तीन लोगों की नाज़ों खालत को देखते हुए उन्हें बनारस के लिए रेफर कर दिया गया है। परसियां पेट्टा ठांकी के पास घटना है। टिका एक्सप्रेस और बाइक में आपस सामें सामने की टक्कर है। जहां तक लोग बता रहे हैं कि गाड़ी का इस्टेरी फेल हो गया है। और उसमें बाइक पर चार लोग थे। जिसमें एक ब्रिद व्यक्ति की मिर्थी होगी तीन इंजॉर्ड है। हमें फोन किया वहां से लोगों ने मैं तुरंत पहुंच के उना अपनी गाड़ी से और एंबुलेंस के माजन से यहां लाया है। पता चला कि यह लोग दुबावली के रहने वाले हैं। और सगाई करने के लिए जा रहे थे कहीं। और उसी दर्मियान यह घटना हुई है। आमने सामने की ठककर है। कई लोग घायल है। तीन लोग घायल है। एक एस्पॉर्ट डेट है। और सुनने में आ रहा है कि ड्राइवर का भी हाथ टूड़ी है। यह घटना परसियां गाउं और परसियां प्रेटॉल पंप के बीच में एका घटना है। यह लोग भभुवा से जा रहे थे कोई ब्रक्षा के आयोजन था उसे में समलित होने। और यह लोग रहने वाले दुबावली के हैं। यह लोग दो बाइक से पांच लोग थे। उसी जाने के करम में किसी के मॉबाइल पर फोन आया है। उन्होंने बाइक साइड में लाका बात कर रहे थे। उधर से ब्लस पुलियों के जो गाड़ी है ठीका करन वाली वो आ र झाली वो आया है।